देखिए नेक्स्ट टॉपिक है degrees of, degree of freedom. सुने ही कभी नाम, ये इलेवेंथ क्लास में था, वही उसी का टॉपिक है पूरा। तो वो degree of freedom का मतलब क्या होता है? हम कहीं गए और हमें अपना इंट्रोडक्शन देना है, उन्होंने कहा यार आपको लेटर वेटर लिखेंगे, हैं नहीं, आप आजकल तो लेटर तो व्हाट्सअप नंबर ले लेते हैं लोग, नंबर दे दो, ठीक है, नहीं पहले की बात कर रहे हैं, तो आप लिखेंगे भाई हमारा नाम ये है और ये मकान नंबर, ये पूरा बताएंगे आप इंट्रोडक्शन में। तो ये degree of freedom हो गई कि आपकी लोकेशन आपको पूरा इंट्रोड्यूस करने के लिए जिन जिन चीज़ों की ज़रूरत है वो degree of freedom होती है। जैसे किसी की शादी तय होती है तो आजकल तो खैर होने लगा होना, पहले लड़कों के लिए नहीं पूछा जाता था, और लड़का काला है, गोरा है, लंबा है, नाटा है, गंजा है, कोई लड़की का खाना बनाना आता है, गम नहीं गा लेती, गाना गा लेती है। पहले जो लड़कियों की शादी अभी भी है वो चीज़, वो ट्रेडिशन वही है, थोड़ा चेंज हो गया है।
थोड़ा देखना पड़ता है एक महीने में देखो उसको कैसा है तब शादी।
नहीं अब तो अलग बात है, देखो नहीं, वो पहले ये होता था कि तो वो degree of freedom थी कि उसको एक्सप्लेन करने के लिए किन किन पॉइंट्स ज़रूरत है। तो पहले बताएंगे वही जो लेडीज जाती थी देखने के लिए, खाना वाना बना लेती है, अच्छा यही कौन मीन बनवा के नहीं देखती हैं, अच्छा और गाना वाना, तो खाना गाना ठीक है, हाँ पहले बता देंगे, ठीक, हाँ हाँ तो ये चीज़ें, तो यानी उनको एक्सप्लेन करने का एक degree of freedom है। अभी तो ट्रेंड चेंज हो रहा है, लड़के कम पढ़ रहे हैं, लड़कियां ज़्यादा पढ़ रही हैं, तो कुछ दिन बाद उल्टा होगा, लड़की वाले जाएंगे लड़का देखने के लिए, खाना वाना बना लेते हो, खाना वाना बना लेते हो, नहीं अब तो उतना होता है, लेकिन फिर भी अभी भी डोमिनेंट जो है, जो, जो ऊपर रखा गया है स्टैंडर्ड, वो नहीं का रखा गया है, ठीक है।
भी जाते हैं।
लेकिन वो कुछ दिन बाद आएगा कि खाना बना लेता लड़का, हाँ कपड़ा वपड़ा धोने पड़ेंगे, देखो हम वा-, वॉशिंग मशीन कपड़े नहीं पहनते, हाथ से धोने पड़ेंगे।
मेरी बुआ की शादी थी, मेरी बुआ देखने आते लड़के को।
हम्म, क्या करती हैं?
वो इंजीनियर है।
हाँ तो इसीलिए तो अभी, हाँ अभी कुछ ना हो तो समझ में आएगा, फिफ्टीन लाख पैकेज ना होता तो समझ में आता।
फिफ्टीन लाख पैकेज है।
तो यानी कि किसी भी, अब तो हम तो यहाँ पर शादी वादी बात करें, यहाँ तो भाई हम बात करें गैस मॉलिक्यूल की। गैस मॉलिक्यूल में कितने प्रकार का मोशन हो सकता है उसको हम उसकी degree of freedom कहेंगे, ठीक। तो लिखिए कहानी, कितने प्रकार का मोशन हो सकता है, कितने प्रकार की एनर्जी हो सकती है, यानी उसको एक्सप्लेन करने के लिए, टोटल एक्सप्लेन करने के लिए जितनी चीज़ों की ज़रूरत होगी उसको हम degree of freedom कहेंगे। तो कहानी लिखिए जरा, the total number of independent variables, the total number of independent variables required, required to describe, to describe completely the state of motion, to describe completely the state of motion of a body, the state of motion of a body are called its degrees of freedom, are called its degrees of freedom.
भाई जैसे एक तार है, एक तार पे कोई कीड़ा चल रहा है तो एक स्ट्रेट लाइन में चलेगा, कि सिंपल सी बात है, तो उसकी Degree of freedom 1 है। मेज के ऊपर कोई कीड़ा चल रहा है या कोई पॉइंट मूव कर रहे हो तो उसकी लोकेशन बताने के लिए आपको एक्स कोऑर्डिनेट और वाई कोऑर्डिनेट देना पड़ेगा। तो उसको एक्सप्लेन करने के लिए दो चीज़ें चाहिए, एक्स कोऑर्डिनेट भी देना पड़ेगा और तो इसकी Degree of freedom 2 हो गया।
जेड
मान लिया नहीं जेड कहाँ मेज पे आएगा, मैं मेज की बात कर रहा हूँ।
एक्स वाई होगा
अगर स्पेस में है तो स्पेस में आपको एक्स वाई जेड तीनों देने पड़ेंगे, या एन भी दे सकते हैं, एन डायमेंशनल कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री भी होती है। फिलहाल 3 की बात करें तो उसका Degree of freedom 3 होता है, तो ये Degree of freedom होता है, ठीक है। तो यहाँ पर मेन हम 3 की बात करेंगे, एक बात करेंगे मोनोएटॉमिक मॉलिक्यूल, एक बात करेंगे डायटॉमिक मॉलिक्यूल, एक बात करेंगे ट्राइएटॉमिक मॉलिक्यूल, ठीक है। तो पैराग्राफ चेंज करके लिखिए, for monoatomic molecule, for monoatomic molecule. देखो मोनो ने सिंगल एटम, सिंगल मॉलिक्यूल। अब सिंगल मॉलिक्यूल अगर स्पेस में है, रहेगा तो स्पेस में ही ना, अगर स्पेस में है, ठीक है, मतलब ये सिंगल मॉलिक्यूल है, तो या तो वो एक्स डायरेक्शन में चलेगा, या तो वाई डायरेक्शन में चलेगा, या तो वो जेड डायरेक्शन में चलेगा। यानी कि अगर आपको उसकी लोकेशन बतानी है तो आपको एक्स कोऑर्डिनेट बताना है, उसका वाई कोऑर्डिनेट बताना है, उसका जेड कोऑर्डिनेट बताना है। यानी उसके पास केवल ट्रांसलेशनल मोशन होगा, या तो इधर चलेगा, या तो ऊपर चलेगा, या तो इधर जाएगा, ठीक है। तो लिखिए, लिखिए the monoatomic molecule, the monoatomic molecule like neon, helium etcetera, इस प्रकार के etcetera has 3 degree of freedom. Like neon, helium, कुछ नाम देंगे ना, etcetera has 3 degrees of freedom, 3 degrees of freedom. और होंगे क्या वो ट्रांसलेशन होंगे, मतलब स्ट्रेट लाइन में चलेंगे, या, या तो एक्स तरफ, या तो वाई तरफ, या तो जेड के तरफ, ठीक है। All are translational, all are translational. समझ में आई बात। अब दूसरा होता है डाई एटॉमिक मॉलिक्यूल। नेक्स्ट लिखिए फॉर डाई एटॉमिक मॉलिक्यूल, मतलब आपको पूछा जा सकता है कि number of degree of freedom for monoatomic कितना होता है, तो ये बताएँगे आप। दूसरा है for diatomic, di D I A क्या लिखा जाएगा, D I A T O atomic, diatomic molecule. ये ऐसे एस सी एल हो गया, ये डायटॉमिक मॉलिक्यूल हो गया। अब केमिस्ट्री हमको आती नहीं है, और बना लो सी एल टू बना लो, डायटॉमिक होता है, दो एटम्स हैं, ओ टू बना लो, दो एटम्स होंगे। तो लाइक लिखिए, like S C L, C L two, O two has 5 degrees of freedom, has 5 degrees of freedom, अब एक गड़बड़ है कि फाइव डिग्रीज ऑफ फ्रीडम होती क्या है, ज़रा समझिएगा। देखो भाई, ये मॉलिक्यूल रहेगा तो स्पेस में ना, और स्पेस थ्री डायमेंशन होता है। <clears throat> देखो ध्यान से, जैसे हमने मान लिया ये एच सी एल है, एक मॉलिक्यूल एच है, एक मॉलिक्यूल सी एल है, ये बॉन्डिंग बनती है सी एल की। एक हाइड्रोजन का एक जो एटम होता है, जो एक इलेक्ट्रॉन होता है, वो सी एल में चला जाता है, तो सी एल एक इलेक्ट्रॉन ले लेता है, सी एल निगेटिव हो जाता है, एच पॉजिटिव हो जाता है। इस प्रकार की बॉन्डिंग को क्या कहते हैं? आपने पढ़ा कोवेलेंट बॉन्ड, ये बॉन्ड वो बॉन्ड पढ़े ना आपने, ठीक है। फिलहाल इस पर बॉन्डिंग बनेगी। अब देखो ध्यान से, यानी कि इस बॉन्ड में एक तरफ एच है और एक तरफ सी एल है। अभी दोनों जहाँ जाएंगे दोनों एक साथ जाएंगे, ठीक है। तो देखिए, या तो एक्स डायरेक्शन में जाएंगे, या तो ये वाई डायरेक्शन में जाएंगे, या तो ये जेड डायरेक्शन में जाएंगे। यानी तीनों कैसे मोशन होंगे? तीन ट्रांसलेशनल मोशन होंगे। तो लिखिए three translational motion, three translational motion. अब देखिए ये मॉलिक्यूल है एच सी एल, एच और सी एल, ये एक्स तरफ जा रहा है, तो इसको जाते वक्त जा इधर ही रहा है, जाते वक्त तो एक्स के चारों तरफ, वाई के चारों तरफ रोटेट भी कर सकता है या जेड तरफ रोटेट कर सकता है, एक्स तरफ करेगा नहीं, एक्स तरफ जा ही रहा ना, ऐसे थोड़े थोड़े रोटेट करेगा। तो यानी दो इसमें रोटेशनल मोशन होते हैं। अगर ये एक्स डायरेक्शन में लीनियरली जा रहा है तो ये आगे बढ़ता भी रहेगा और, और वाई के चारों तरफ रोटेट भी करता रहेगा, आगे बढ़ता भी रहेगा और जेड के चारों तरफ रोटेट भी करता रहेगा, ठीक है। तो लिखिए and two rotational motion, two rotational motion, मतलब तीन ट्रांसलेशनल मोशन है और दो रोटेशनल मोशन है। अब एक और, अगर ये हाई टेम्परेचर पे है, ये तो नॉर्मली हम मान लेते हैं कि बॉन्डिंग बनी हुई है, अगर इसका टेम्परेचर बड़ा हाई होगा तो एक और इसमें मोशन होगा, वाइब्रेशनल मोशन। मतलब नहीं समझे, मतलब इधर एच इधर C L, translational X direction में, वाई डायरेक्शन में, जेड डायरेक्शन में, तीन हो गए। एक्स में जाते वक्त तो वाई के चारों ओर रोटेट कर रहे हैं, वाई, वाई और जेड के चारों ओर रोटेट कर रहे हैं, दो ट्रांसलेशनल हो गए, सॉरी दो रोटेशनल हो गए, पांच हो गए। उसके साथ साथ दोनों मॉलिक्यूल अपनी जगह पे वाइब्रेट भी कर रहे हैं अगर हाई टेम्परेचर पे है तो। नीचे लिखिए at high temperature, at high temperature diatomic molecule possesses vibrational motion also, vibrational motion also. So it has total number of degree of freedom 7.
फिर दो वाइब्रेशन होंगे ना, या तो इसका भी होगा इसका होगा, दो ये हो गए, तो इसके दो Degree of freedom और हो गए, तो total number of degree of freedom कितने हो गए, सेवन। अब देखो कंफ्यूज करने के लिए उन्होंने कहा एक डाई एटॉमिक गैस है, डाई एटॉमिक मॉलिक्यूल है, बहुत हाई टेम्परेचर पे है, तो आप उन्होंने कहा कि बताइए उसमें कितने Degree of freedom होंगे, तो कितने आप बताएँगे, सेवन, तीन रोटेशनल, सॉरी तीन ट्रांसलेशनल लीनियर, दो रोटेशनल और दो ऑसिलेटरी। ठीक है, नेक्स्ट लिखिए triatomic, triatomic, triatomic molecule. अब देखो ट्राई एटॉमिक में भी तीन दो प्रकार के मॉलिक्यूल होते हैं। हो सकता है मॉलिक्यूलर अरेंजमेंट इस प्रकार से हो, एक मॉलिक्यूल ऐसे ऐसे जुड़े हुए हों, और हो सकता है एक मॉलिक्यूल ये हो, एक मॉलिक्यूल ये हो, एक मॉलिक्यूल ये हो, ये ऐसे भी जुड़े हो सकते हैं, बॉन्डिंग ऐसे हो सकती है। अब एग्जाम्पल नहीं दे पाएँगे, दे सकते हैं अब किताब में देख करके, जैसे एच टू एस के बारे में ये बताया गया है, और नहीं मतलब अब कैसे बनेगा तुम जानो, और सी ओ टू के बारे में ये बताया गया है, सी इधर होता है, ओ इधर होता है, ओ इधर होता है, एच इधर होता है, एच इधर होता है, एस इधर होता है।
हाँ ये तो
ठीक है, तो ये बॉन्डिंग हुई जा करके, इसको कहा जाता है लीनियर मॉलिक्यूल। क्या कहा जाता है, लीनियर मॉलिक्यूल। इसको कहा जाता है नॉन लीनियर मॉलिक्यूल। तो ट्राई एटॉमिक में लीनियर मॉलिक्यूल पहले लिखिएगा, नीचे लिखिए, in triatomic, in triatomic linear molecule, triatomic linear molecule, जरा ध्यान से देखिएगा, क्या ये आपका डाई एटॉमिक की तरह नहीं काम कर रहा है? डाई एटॉमिक में ऐसे ही डायग्राम बनाया गया था। ठीक है, तो ये तीनों मॉलिक्यूल एक ही लाइन पे होंगे, या तो एक्स तरफ चल रहे होंगे, इधर देखिए बाद में देखिए, या तो वाई तरफ चल रहे होंगे या तो जेड तरफ चल रहे होंगे। मतलब इनके पास तीन तो हो गए लीनियर मोशन। जब एक्स तरफ चल रहे होंगे तो वाई के चारों ओर रोटेट कर रहे होंगे और जेड तरफ रोटेट कर रहे होंगे। तो लिखिए the linear diatomic molecule has five degrees of freedom, five degrees of freedom, three translational
Dry linear di molecule
linear diatomic molecule, या उल्टा बोल गए डाई एटॉमिक लीनियर मॉलिक्यूल,
diatomic linear molecule.
हाँ डाई एटॉमिक है और linear molecule has five degree of freedom, has five degree of freedom, three translational and two rotational.
और अगर ट्राई एटॉमिक नॉन लीनियर है तो देखिए इसमें तीन, ये ट्रायंगल है, या तो ट्रायंगल एक्स तरफ पूरा पूरा जाएगा या वाई तरफ जाएगा या जेड तरफ जाएगा, तो तीन तो ट्रांसलेशनल हो गए, ठीक है। एक्स तरफ जाते वक्त तो एक्स के चारों ओर भी रोटेट कर सकता है, यानी ये ऐसे भी कर सकता है, ये ऐसे भी कर सकता है, ये ऐसे भी कर सकता है, मतलब तीन रोटेशनल होंगे और तीन ट्रांसलेशनल होंगे। तो लिखिए, नीचे लिखिए tri atomic non linear molecule, tri atomic non linear molecule has six degree of freedom, has six degrees of freedom, three translational and three rotational. ये हमने इंटरमीडिएट में डिटेल में सब पढ़ा है। थ्री ट्रांसलेशनल, ये ट्रांसलेशनल बाबा हम बोल रहे हैं, ये क्या होता है?
चलना
ट्रांसलेशनल मतलब चलना होता है,
नहीं
ट्रांसलेशनल मतलब लीनियर होता है,
रुकना हाँ ठीक है
स्ट्रेट लाइन में चलना, सीधी रेखा में।
वही तो बोले थे
नहीं, चलना नहीं होता है, चलने को हम बात तो रही है, उसके चलने के तरीके को ट्रांसलेशन कहा जाता है। भाई चलना तो वो भी होता, रोटेट, रोटेट कर तभी हम चल रहे हैं, तरीका दूसरा हमारा है, लेकिन इसको ट्रांसलेशनल क्यों कहा गया? लीनियर कह दिया जाता
सिंगल चलना सिंगल लाइन पे चलना एक।
नहीं तो ट्रांसलेशनल लीनियर भी तो सिंगल लाइन पे ही होता है, तो उसको लीनियर मोशन कह देते, ट्रांसलेशनल मोशन क्यों कहा गया? देखिए जब सिंगल पार्टिकल चलता है, सिंगल पार्टिकल चलता है तो ये लीनियर मोशन होता है, ठीक है, और बहुत सारे पार्टिकल्स चलते हैं, पूरी बॉडी चलती है, तो वो ट्रांसलेशनल होता है। जैसे सिंगल पार्टिकल किसी सर्कुलर पाथ में मूव करेगा तो वो सर्कुलर मोशन होता है, लेकिन पूरी बॉडी अगर घूम रही है, जैसे हमारी केवल इतना नाक का इतना टुकड़ा ये ले लें और ये एक लाइन में चलाएँ तो ये कैसा मोशन होगा? लीनियर होगा। लेकिन हमारी पूरी बॉडी चल रही है, नाक हाथ पैर जितने भी ऑर्गन्स हैं सब चल रहे हैं, तो पूरी बॉडी का जो मोशन होगा वो ट्रांसलेशनल होगा, ठीक है। सिंगल एक नाक का पीस हमने ले लिया, मतलब उसको सर्कुलर पाथ में घुमाया तो हमने कहा ये सर्कुलर मोशन है, लेकिन पूरी बॉडी अगर हम रोटेट कर रहे हैं सर्कुलर मोशन में तो वो आपका रोटेशनल मोशन होगा। तो ये सर्कुलर और रोटेशनल और लीनियर और ट्रांसलेशनल में अंतर होता है, ठीक है। तो ये हो गया आपका डिग्रीज ऑफ फ्रीडम।